असलाम लेकूम, वेलकम टू माई चैनल, मैं आज आज आपको बचेवे कपड़े में से आपको 6 साल की बच्ची का शर्ट नुमार, ट्यूनिक टॉक, फ्रॉक कटिंग करना दिखा रही हूं, जिससे चबला भी कहते हैं, यह आम, अमूमन ईद के दिनों में सब के ही कपड़ो इसकी आज कटिंग दिखाते हूं, अब यह देखें, यह जो शिलवार का बचाव कपड़ा है, यह बॉर्डर के साथ में इतना ही है, जितना ही बचावा है, तो मैं इसकी साथ, इसकी शिलाई के साथ इस तरह से अटैच करूँगी, लेकिन उससे पहले, मैं इस कपड़े का जो यह कपड़ा है, प्लेन वाला, इसका बैलन्स करकर कटिंग कर लूँगी, ताकि हमारी जो नीचे का हिस्सा शर्ट का है, टॉप का, वो बिलकुर परफेक्ट तरीके से जुड़ जाए, यह वाला जो बॉर्डर है, यह हम इसके साथ अटैच करेंगी, शिलाई करके, कु तो आप स्लाई वैसे ही लगा लें, और इस तरह से यह दोनों पीस अलग कर लूँगी, अब आप चाहें तो यह जो पीस है, इस में से दर्मियान का निशान लगा के, चाहे फरंट पैक पे एक्वल प्लेटें दें, चाहे बॉक्स प्लेट दें, चाहे धागा खेंच कर जो आज कल साइड में प्लेट दे जाती हैं, यह देखें फरंट और वैकम है, यह कठा ही इस बता रही हूँ, यह दर्मियान का निशान लगाने के बाद मैंने दर्मियान से इस साइड, उस साइड नहीं बनाऊंगी, इस साइड वन वन इंच की जितनी सी भी प्लेट आएं अगर आप चाहें तो इस साइड भी दे सकती हैं, और अगर यह पीस आपका दर्मियान का कम रह जाए तो आप यह वाला हिससा इस साइड भी अटेश कर सकती हैं, मैं आपको दोनों तरीकों से ही प्लेट दिखाऊंगी, इधर वाले हिससे से भी और इस इस हिससे से भी, उस प्लेट की हम अमूमन रखते हैं, और शोल्डर भी इतना ही होता है, फाइव से सिक्स इंच का, अब जो हमारे पास यह बचावा कपड़ा है, हम इतना ही रखेंगे, जाहिरा इतना हमारे पास है, लेकिन यह बिल्कुल परफेक्ट है, फाइव इंच से भी ज्यादा हमारा जाएगा, और शिक्स इंच से भी ज्यादा स्लाई का मारजन रखकर देखें, योग की लेंध आ गई, अब इसी तरह से जो यह थोड़ा स और कपड़ा बचा हुआ है, चाहे तो हम इसकी बैक की योग बना लें, चाहे एक और जो प्लेन कपड़ा बचा हुआ है, बैक की हम यह भी बना सकते हैं, इस तरह से दोनों योग हमारी बहुत अच्छे तरीके से बन जाएगी, क्योंकि बैक हमने एक छोटी योग होती है, बैक हमने हमेशा ओपन बनानी होती है, ताकि बच्चे को पहनाने में असानी से आ जाई, यह देखे हैं कि चाहे इस रुप की बना हो जाएगी, लेकिन शोल्डर भी आपका परफेक्ट तरीके से पूरा है, आर्म होल भी इसमें से कटिंग हो जाएगा, ऐसे करके, यह हमारी इस तरह से कटिंग हो जाएगी योग की, अगर आपको आर्म होल ज्यादा मज़ीद बढ़ा चाहिए होगा तो थोड़ा सा कपड़ा आप इसमें जोड भी लगा सकती है, क्यूंकि हमोवन अकसर कच्छो च्छो च्छी कटिंग आपके पास होगी, इसमें से बच् और यह हाफ इंच की थोड़ी सी रेव हो गए तो यह आइम होल हमारा थोड़ा शौट हो गया, इसी तरह से हम फरंट वैक का एकवल गला दो इंच का चोड़ा और दो का ही लंबा कटिंग करेंगे, लेकिन फरंट का हम थोड़ा सा डीप, यानि बढ़ा बनाएंगे, यह हम दो से कटिंग ज्यादा करके, यानि तीन या चार भी कर सकते हैं, जैसा आप बच्चों को पहनाना चाहें, कोई बड़ा पहनाता है, कोई चोटा, लेकिन बड़े गले चोटी बच्चियों के बहुत बुरे लगते हैं, यह देखिए छोटा सा है, लेकिन पाइपन लगकर थोड़ा सा और मजीर बड़ा हो जाएगा, आप इस रुक से भी देख लेएं, देखें कितनी अच्छी गुलाई हो गई, फिर इस तरह से हम दोनों शोल्डर को आपस में सिलाई करेंगे, यह देखिए, इस तरह से यह सिलाई हो जाएंगे, और इस तरह से जो हमारे पस हमने आपको फ्लेर्स देने का तरीका बताया है, वो इस तरह होगा, जो दर्मियान वाला हिस्सा है, यह वाला साइड का है, इसमें से हम थोड़ा सा आर्म होल की कटिंग करेंगे, अगर पहले ही निशान लगा लें तो बहतर है कटिंग बाद में भी हो सकती, इस तरह हलका सा निशान लगाना है, कटिंग अभी नहीं करनी, और फिर इस तरह से हम इसको प्लेर्स चाहे आप उस साइड से कर लें, चाहे इस साइड से, प्लेर्स का कोई इतना ज्यादा इशू नहीं होता, अगर आप उस साइड से भी प्रेस कर लेंगी, तो बहुत प्लेर्स अच्छी नहीं लगेंगी, थोड़े सी हिस्से में तीन या चार प्लेर्स से ही आएंगी, पिर यह इस साइड से भी आर्म होल की कटिंग हो जाएगी, और यह हमारी प्लेर्स में आजाएंगी, बहुत अच्छे क्लिक्चे से 3 प्लेर्स इस तरह से और इस वैग प प्रेस कर सकती है, और गले में हम पाइपन लगाएंगे, और आर्म होल में जो हमने स्लीव लगाने हैं आपकी मर्जी है, फुल लगाएं चाहे हाफ या स्लीव लैसी ही कर लें, अब हमारे पास कपड़ा जो साइड से बचा है, शर्ड का तो हम इस में से फुल स्लीव जाए, और हमें ये स्लीव 11 इंच के चाहिए, अगर ये छोटे बन गए तो हम इसमें आगे लैस या पाइपन लगाएंगे, अगर पूरा मुकमली है, स्लाई का मार्जन रखकर, ये 13 इंच की लैंट बन रही है, हमारे पास, तो हम इसी को फोल्ड कर लेंगे, अगर कोई ल जोड लगाने से पहले आप इस चीज़ का ख्याल कर लेंगे, जो ये हमारे पूलों का रूख है, हमेशा एकवल रखें, ये देखें, ये उपर की सैट जा रहे हैं, तो हम जोड वाला हिस्सा भी कोशिश करें, कि हमारे उपर की ही सैट जाए, और ये दूसरा पीस जो स्ली हमेरे पास चारो ही, चार पीस इस तरह से करेंगे, और ये देखें इस तरह से, ये जोड हमारा इस तरह से आएगा, और हमारी स्लीव के चोड़ाई, लंबाई, मुकमल, परफेक्ट तरीके से मिल जाएगी, आप चाहें तो ये बैल बॉटम स्लीव भी बना सकती हैं, चाहे तो सिंपल भी चाहे, तो दर्मियान में लास्टिक ये डोरी भी डाल सकती है, चाहे आगे थोड़ी सी फ्रील बना कर आगे भी लास्टिक डाला जा सकता है, अब मैं आपको इसको खुला सा ही बाजू की कटिंग दिखा रही हूं, पहले हम इसका बैलनस करेंगी, इस तरह स इस तरह से हमारे पास खुले-खुले से बैल बाटम टॉप के साथ बहुत अच्छे लगेंगे, तो इसमें आप हलकी सी कोई टसल्स वाली लैस भी लगा सकती है, चाहे पाइपिंग भी शॉकिंग कलर की, इस तरह से मेरी ये कटिंग मुकम्मिल हो गई है, मैं आपको इसकी स्लाई करने के बाद भी दिखाती हूँ, ठीका साथ ही बता रही हूँ, तो इस तरह से मशीन के साथ प्रेस करकर और इसी तरह से ये देखें, दूसरी प्लेट्स भी दर्मियान वाले हिस्से के पास आ गई है, ये देखें, और इस तरह से जितना हमने अंदर की साइड किया है, कोशिश करें, इतना ही हमारा ये गैप बाहर भी रहे, अगर आप उपर नीचे भी कर लेंगी, तो वो भी खुबसूरती आ जाएगी, उससे ये देखें, दूसरी प्लेट्स तरमियान वाले हिस्से में, और एक प्लेट्स सिर्फ एक्स्ट्र दर्मियान वाले हिस्से से ज्यादा, इतना ही पीस जितना हमने अंदर किया है, इतना ही बाहर करकर ये देखें, उपर की साइड इस तरह से हम प्रेस कर लेंगे, अब हमारे पर जो साइज बचा है, तकरीवन वो योग का ही साइज बच जाएगा, लेकिन फिर भी मैं अंद अब कितने असाना तरीके से आपको समझाया है, अब ये मुकम्मी हो गया, और मैं आपको इस प्ले, योग को जोड कर भी दिखा जेती हूं, इसी तरह से में जोड लगा रही हूं, अगर आप चाहें जाएं तो उपर की साइड से ही लगा लगा लिगा लिएं तो एधर है, कीउanka फिर इससे यह होगा कि जो हमारी रेड कलर की यह शोकिंग यलो कलर की सिलाई है यह बिलकुल सीध लगे लगे और इस तरह से आप यह भी देख लेंगे नीचे की जो मने पहले लगाई है वो उसके साथ ही अटैच हो यह देखें इस तरह से मैं शौकिंग के साथ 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 लगाऊंगी ताके हमारी स्लाई का बैलनस भी परफेक्ट रहे और यह सिलाई हमारी टेड़ी भी ना लगे नहीं इस तरह से मैं बैक की स्लाई लगाऊंगी है इकना साथ सा आरम होल का देखें बच गया अंदाजे से भी यह काम हो जाते हैं अगर आप साइस जिशान लगा करें तो वह भी बहतर होता है यह देखें कितना आसान डेजाइन मैंने तयार किया है और बड़ी बच्ची की शर् ओपन तो मैं इसी तरह से जो बैक का पीस है वो भी इसी तरह से प्लेट्स देकर लगाऊंगी और इसी तरह से प्लेट्स भी इसी के साइड में आ जाएंगी तो जो बहुत अच्छे तरीके से सेट हो जाएंगी और मैं बार्डर जो आपको दिखाया है वो आर्म होल के साथ स्लीब्स लगाने के बाद गोल करने के बाद बाडर लगाऊंगी ताके हमारा बाडर खुबसूरती से अच्छे तरीके से गोल राउंड यानी के राउंड शेप में हो जाए फिर उसके बाद मैं यह देखें आप जो थोड़ा सा हिस्सा बढ़ा है इसका आर्म हो भी हम कटिं और इसी तरह योग जोड़कर हमने इसके ओपर थोड़ी सी लेस लगाई क्यूंकि इसमें यलो कलर भी है और शौकिंग कलर भी इसके साथ ही हमने अटैचिंग किया है ताकि मैचिंग भी बहुत अच्छी हो जाए इसी तरह से बैल बाटम स्टाइल के यह स्लीव्स की है थो अवीद है आपको इफराग पसंद आया होगा कटिंग भी और स्टीचिंग भी सिर्फ मेन चीज प्लेट्स की है वो आपको समझाती है अगर कोई गलती बताने में समझाने में होगी हो तो प्लीज माफिक कर दीजिएगा दौाओं में याद रखना हो कि जी आला आफ़ेज तो अवीद है तो अवीद रखना होगी है यह जुड़े रखना हो प्लेट्स